तो दोस्तों आज के मैचेस में तो हमने काफ़ी अच्छे अमाउंट्स विन कर लिए हैं। तो अब मैं आपसे यही कहूँगा कि अब इवनिंग के जो मैचेस हैं उसमें थोड़ा सा Grand League प्ले करने की कोशिश करें, क्योंकि शुरुआत के मैचेस में अर्निंग हो चुका है। तो आप लोग क्या करेंगे कि जो साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग का जो सेकंड मुकाबला है ना, उसमें Grand League प्ले करने की ट्राई कीजिएगा। जैसे कि मैं आपको रेगुलरली टिप्स तो प्रोवाइड कर ही रहा हूँ कि कैसे आपको captain vice captaincy grand leagues के अंदर बनाने हैं। मैंने आपको क्लियरली यहाँ पर बता दिया कि वसीम मोहम्मद को आप कैप्टनसी कर दीजिए Grand League में और वाइस कैप्टनसी चिराग सूर्या और वित्या अरविंद में से किसी एक को कर दीजिए। और वैसे टीम अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है और होपफुली आप लोग भी Grand League निकालेंगे इसमें। तो Telegram पे जुड़ जाएगा, एडवांटेज आपको मिल जाएगा। Four double zero three members जुड़े हुए हैं और आप भी बेनिफिट उठा सकते हैं। At the rate fantasy expert news search कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आ जाइएगा। इस मैच को एनालाइज करते हैं। सबसे पहले मैं स्पेशली बता देता हूँ, ये मैच Grand League का है। Small League का अगर बनाना है और प्रॉफिटेबल गेम बनाना है तो कैसे बनेगा, टोटली लॉजिक के ऊपर ये मैच वर्क करने वाला है और टीम्स भी उसी के ऊपर हम बेस्ट रहते हुए बनाएंगे। तो आइए, वो कौन से प्लेयर होंगे, दो प्लेयर जिनके ऊपर आप लोग रिस्क लेके वन साइडेड विनिंग्स ले सकते हैं थ्री टू फोर मेंबर्स के अंदर ईजिली, और हो सकता है वही कॉम्बिनेशंस आपको Grand League या मिनी ग्रैंड लीग्स में विन करवा दें। Warriors vs Lions की हम यहाँ पर बात करने जा रहे हैं। टोटल अब तक एटीन ट्वेंटी ट्वेंटी मुकाबले वैसे हो चुके हैं, लेकिन 18 मैच तक का डेटा यहाँ पर अपडेटेड है। ओवरऑल कहेंगे बैटिंग फर्स्ट, बैटिंग फर्स्ट करो चाहे बैटिंग सेकंड करो, कोई इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है। लेकिन अगर आपका स्कोर 150 से बिलो है ना तो टीम इजीली चेज कर लेगी, और अगर 150 से ऊपर है तो आप जो टीम है ना वो डिफेंड भी कर सकती है स्कोर को। तो बस यही चाहिए कि इस वेन्यू के ऊपर 150 से अबव स्कोर कैसे भी किया जाए, जो कि हर एक टीम जो है वो फेल्ड हो रही है इतना स्कोर करने पे। लास्ट के कल मुकाबले देखेंगे, कल जो भी हुआ नॉर्थ वेस्ट ड्रैगन और डॉल्फिन्स के बीच में, डॉल्फिन्स बड़ी टीम थी, वो भी स्कोर नहीं यहाँ पर कर पाई थी, आपने देखा ही होगा लास्ट का मैच। वहाँ पर क्या होता, डॉल्फिन्स ने यहाँ पर यहाँ पर जो नॉर्थ वेस्ट ड्रैगन थी उसने 135 किया था और जवाब में क्या हुआ, चेज हो गया डॉल्फिन की टीम में 136। लेकिन आप लोग देखिए इतना छोटा टोटल होने के बावजूद भी ओवर्स 18.4 हो गए थे, यानी केवल 8 बॉल्स जो है वो सिक्स एट बॉल्स जो है वो लेफ्ट रही थी। तो काफ़ी कम्पिटिटिव यहाँ पर कॉम्पिटिशन जो हो रहे हैं, मैचेस हो रहे हैं। तो आपसे यही कहूँगा कि टेक्निकल बल्लेबाज है ना, उनको अपनी टीम में बैक कीजिए, भले ही वो परफॉर्म ना करें, लेकिन टेक्निकल प्लेयर्स आपकी टीम में होने चाहिए, क्योंकि वही इनिंग बिल्ड करेंगे और वही आपको विन कराने वाले हैं। ऐसा मत सोचिएगा कि पेसर्स को ही ज़्यादा विकेट मिल रहा है, यहाँ पर बराबर स्पिनर साथ दे रहे हैं और विकेट्स लेकर दे रहे हैं टीम में। इवन फर्स्ट इनिंग में भी विकेट्स निकल रहे हैं। 64 विकेट्स लास्ट 10 मैचेस के अंदर निकल चुके हैं और 52 विकेट्स स्पिनर्स ने निकाले। तो दोनों ही टीम्स में बराबर कॉम्बिनेशन लेकर चलना है आपको अपनी टीम के अंदर। वॉरियर्स की तरफ बात करते हैं, 5 में से केवल एक ही मैच विन किया है, बाकी सारे मैचेस लॉस हुए हैं। लायंस की तरफ से हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो ये भी केवल एक ही मैच विन कर पाए हैं।
तो दोनों ही टीम्स इस सीज़न आउट ऑफ फॉर्म दिख रही है, लेकिन फिर भी यहाँ पर कुछ टीम के विन करने के चांसेस है, कौन सी टीम विन कर सकती है तो उसमें थोड़ा सा क्लियर यहाँ से आपको हो जाएगा कि बॉलिंग डिपार्टमेंट देखते हुए आप लोग ये लगा सकते हैं अंदाज़ा कि कौन सी टीम विन कर सकती है। यहाँ पर थोड़ा सा इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं लायंस के पास में, तो थोड़ा चांसेस रहेंगे इनके, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर में भी थोड़ा सा मुझे डेप्थ दिख रहा है, प्लस बॉलिंग अटैक अच्छा दिख रहा है, तो लायंस इस मैच को एक्सपेक्टेड है कि वो विन कर सकते हैं। एक बार Playing11 देखते हैं वॉरियर्स की, तो यहाँ पर विहान लुबे जो ओपन कर रहे हैं मैथ्यू ब्रिग्जी के साथ में। देखिए मैंने लास्ट मैच में भी आपको डेन विलास के बारे में क्लियरली बताया था, आप लोग मेरे Telegram पर विजिट करके देख सकते हैं। मैं आपको क्लियर जो पॉसिबिलिटीज़ होती है ना वो मैं कंप्लीट बता ही देता हूँ कौन सा प्लेयर जो है परफॉर्म करने वाला है, इसलिए एक बार फिर से बता रहा हूँ, मैथ्यू ब्रिग्जी लेंगे तो सभी, क्योंकि विकेट कीपर में एक ही बेस्ट ऑप्शन यहाँ से है, बाकी जो अदर टीम का विकेट कीपर है वो काफ़ी नीचे आएगा। अब ये विकेट कीपर नहीं है, ये है तो प्रोफेशनली विकेट कीपर बैट्समैन है, लेकिन यहाँ पर इनके कैप्टन जो है ना वो केशिल, वो विकेट कीपिंग कर रहे हैं, तो एज अ प्रॉपर बैट्समैन खेलेंगे ब्रिट्जी, लेकिन ये लास्ट टाइम के टॉप स्कोरर की लिस्ट के अंदर भी थे, इसलिए यहाँ पर ये स्कोर कर सकते हैं। प्लीज़ इनको अपनी टीम में रखेगा। विहान ल्यूबे को आप अपनी टीम में रखेंगे, जे जे स्मट्स को लेंगे, ये तीनों आपकी टीम में रहेंगे। जैसे कि Tristan Stubbs as a finisher role भी करते हैं, प्लस अटैकिंग इनिंग्स खेल रहे हैं। मैं थोड़ा सा आज रिस्क लूँगा लेजीबा नगोपी पे, जो कि होंगे प्लेस पे, किसके प्लेस पे, वो ट्रिस्टन स्टब्स के प्लेस पे रहने वाले। रिस्क लेंगे तो विन करेंगे। तो नंबर वन प्लेयर लेसिबा नगोपी, जो कि मेरा रिस्की प्लेयर होंगे आपकी मैच में, और मैं इनको पिक करूंगा। प्लस मैं टियान वेन व्यूरन, जो कि लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करते हैं, प्लस डेथ में कर रहे हैं वॉरियर्स के लिए, तो मैं इनको अपनी टीम में पिक करूंगा। फिर यहाँ से मान्यका ने लास्ट मैच में डेथ में गेंदबाजी की थी। टिसिपो नंदवाना ने लास्ट टाइम में विकेट्स निकाले थे, लेकिन क्या हुआ, इनके पास में एक एडवांटेज नहीं है कि डेथ में गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं। प्लस बॉलिंग अटैक थोड़ा सा वीक मुझे लग रहा है यहाँ पर वॉरियर्स की तरफ से। आप देखेंगे यहाँ से जो डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं वैन व्यूरन और अखोना जो मन्यका है वो डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं। बाकी स्पिन अटैक स्टार्टिंग के ओवर्स में लगा रही है टीम्स, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विकेट्स जो हैं लेकर लिए जा सके। अब डैन पैटरसन पता नहीं क्यों बाहर गए थे, हो सकता है मे बी इंजरी हो। अब यहाँ पर टीम को बैक करना चाहिए, मैं कहूँगा इनके दो इंपॉर्टेंट जो बॉलर हैं नबे और डैन पैटरसन, ये आएंगे तो ज़्यादा टीम स्ट्रॉन्ग होगी। प्लस रूडी सेकंड और आ जाते हैं तो ये टीम एक स्ट्रॉन्ग दिखेगी यहाँ से। फिर रिजल्ट्स कुछ चेंज होंगे, फिर टीम्स कुछ चेंज होगी, हमारी फैंटेसी की टीम चेंज होगी, प्लस यहाँ पर भी थोड़ी सी फेवरेबल हो जाएगी वॉरियर्स की टीम। लेकिन फ़िलहाल आप लोग देखिए यहाँ से ट्रिस्टन स्टब्स ने 264 का स्कोर कर चुके हैं अब तक इस इस टूर्नामेंट के अंदर। विहान लुबे सेकंड हाईएस्ट स्कोर है 185, फिर उसके बाद में रोजियर है, फिर ब्रिजी है और जे जे स्मट्स। ये क्वालिटी प्लेयर है, ये चल नहीं पा रहा है, लेकिन बहुत ही टैलेंटेड बल्लेबाज है। प्लस बॉलिंग तो करते ही हैं, लेकिन बैटिंग में ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस इनका रहता है, लेकिन अभी तक फ्लॉप रहे हैं स्कोर करने में। फर्स्ट डाउन प्ले कर रहे हैं। कैप्टनसी अगर दो लोग रिस्क लेना चाहेंगे, मेरी तरह मैं रिस्क लेता हूं, तो जे जे स्मट्स को कैप्टनसी दे सकते हैं Small League के अंदर। बात करते हैं प्लेयर्स की तरफ से, बॉलिंग डिपार्टमेंट में नब्बे हाईएस्ट विकेट टेकर हैं, लेकिन नहीं खेल रहे हैं। जे जे स्मट्स से थ्री विकेट्स टीम के लिए पिक किया, ल्यूबे ने दो विकेट्स। बाकी बॉलिंग डिपार्टमेंट जैसा कि मैंने बताया पूरा वीक दिख रहा है यहाँ से।
वॉरियर्स का। तो अगर पैटरसन वगैरह ये आते हैं तो ये ठीक ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। बाकी एक एडवांटेज ये है कि आप डेथ के बॉलर्स को पिक करेंगे, ज़्यादा बेटर रहेगा, जिसमें वैन ब्यूरन है और यहाँ से मान्य का है जो कि डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं। लायंस की तरफ से रपुल अन्ना उतने टैलेंटेड बल्लेबाज नहीं है, लेकिन एक एडवांटेज ये उस क्या दे देते हैं कि ये पार्ट टाइमर गेंदबाज भी गेंदबाजी भी कर लेते हैं, plus plus first class cricket के अच्छे प्लेयर हैं। तो आप लोग देख लीजिएगा टेक्निकल प्लेयर को बैक करना है या नहीं। मैं यहाँ से रीजा हेंड्रिक्स को लूँगा, शेन डेट्सवेल जो कि ऑलराउंडर में डाल दिया जा चुका है इनको ड्रीम इलेवन में, तो मैं भी इनको सेलेक्ट करूँ या ना करूँ डिपेंड करेगा कि ये कितने ओवर्स करेंगे। फाइनलाइज Playing11 के बाद में ही होगा, पता चलेगा। मैं थोड़ा सा रिचर्ड्स को पिक करूँगा। डोमिनिक हेनरिक्स है एज ए Grand League आप लोग रखिएगा, क्योंकि मंगाला फॉर्च्यून यहाँ से हमारी टीम में रहेंगे, सुबोटो हमारी टीम में, कोडी यूसुफ। अगर मैं कहूँ तो ये चारों बॉलर्स अपनी टीम में लेके चलेगा। प्लस यहाँ से Reeza Hendricks six five fifth number player, six player में आप रपुलाना और जोशी रिचर्ड्स में से कोई एक ले सकते हैं, प्लस फाइव प्लेयर आप लोग ले लीजिएगा सीधे ही वॉरियर्स की टीम के। इस तरीके से सिलेक्शन कीजिएगा। डेथ में मंगाला कर रहे हैं बॉलिंग, प्लस सिबोटो कर रहे हैं। स्टार्ट में फॉर्च्यून, रीजा हेंड्रिक्स और सिसांदा मंगाला कर रहे हैं। तो आपकी चॉइस है किसके साथ में आपको जाना है कैप्टनसी। रीजा हेंड्रिक्स ओवर तो कर रहे हैं लेकिन चांसेस काफ़ी कम इनके रहते हैं, बहुत कम ओवर्स करते हैं। पाँच मैचेस के अंदर केवल फोर ही ओवर किया और एक ही बार इनको विकेट मिला है। फुल टाइम गेंदबाज नहीं है, ना ही ये बहुत पार्ट टाइम गेंदबाज है, कभी कभार टीम्स इनको मौका दे देती है। टीम की तरफ से Siboto, Fortune and Magala highest wicket taker है, साथ में कॉडी यूसुफ। ये चारों इंपॉर्टेंट है तो मैंने आपको बता ही दिया, इन चारों को अपनी टीम में रखना ही है। बैटिंग डिपार्टमेंट से भी टॉप ऑर्डर तो अपना कवर कर रही है, जिसमें यहाँ से आपको रीजा हेंड्रिक्स तो मस्ट रहेंगे। रपुलाना और रिचर्ड्स में से किसी एक को आपको बैक करना है। फर्स्ट क्लास क्रिकेट के काफ़ी अच्छे प्लेयर है रपुलाना, तो आप बैक कर सकते हैं इन्हें। बाकी मैं रिचर्ड्स पे थोड़ा रिस्क लूँगा। प्लस यहाँ से डेडस्वेल तो मैं शायद ना पिक कर पाऊँ, वैन ब्यूरन को मैं सोच सकता हूँ कि इनको अपनी टीम में सेलेक्ट करूँ या नहीं। बाकी सब कुछ मैंने आपको क्लियर कर दिया। प्लेयर स्टेट्स भी अगर मैं बताऊँगा तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। सीधा मैं बढ़ता हूँ अपनी टीम्स की तरफ जो मैंने फॉर्मेशन यहाँ पर किए हुए हैं। टीम्स में आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। मेरी टीम्स यहाँ पर देखिए कैसे दिख रही है। मैथ्यू ब्रिग्जी को मैंने यहाँ से अपनी टीम में सेलेक्ट किया। नगोपी को मैं जैसे कि मैंने बोला मैं स्टब्स के प्लेस पे इनको लूँगा और मैं रिस्क लूँगा थोड़ा सा, प्लस मैं रिचर्ड्स के ऊपर रिस्क लूँगा क्योंकि बड़े प्लेयर हैं, फर्स्ट क्लास क्रिकेट्स में भी अच्छा किया है, तो मैं रिस्क ले रहा हूँ इनके ऊपर। रिचर्ड्स के ऊपर आप लोग सेफ जाना चाहे तो क्या सिलेक्शन रहेगा। सेफ जाना चाहेंगे तो आप नगोपी को नहीं लेंगे, आप रिचर्ड्स को नहीं लेंगे, आप वैन ब्यूरन को प्रीफर करेंगे और आप लोग ट्रिस्टन स्टब्स को प्रीफर करेंगे क्रेडिट को मेंटेन करते हुए। फिर आप लोगों की सिलेक्शन कुछ अलग ही हो जाएंगे, इसलिए मैं आप थोड़ा सा बता रहा हूँ, थोड़ा सा रिस्क ले लीजिएगा। जैसे टियान वैन ब्यूरन जो कि डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं, बाकी ये तीनों ऑलराउंडर तो आपकी टीम में होंगे ही होंगे, मुझे पता है। 95% तक इनके सिलेक्शन जाएंगे, बस डेट्सवेल और टियान वैन ब्यूरन। डेट्सवेल कभी कभार एक दो ओवर कर देते हैं, प्लस बैटिंग ऑर्डर का एडवांटेज है। बाकी फोर ओवर्स जो बॉलर कंप्लीट कर रहे हैं ना उसके ज़्यादातर चांसेस है कि वो विकेट लेंगे। फोर परसेंट सिलेक्शन है, रखेंगे तो विन कर सकते हैं आप लोग क्योंकि डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं। Twenty nine points last match में भी है।
दे चुके हैं। रीजा हेंड्रिक्स में ट्रिस्टन स्टब्स के ऊपर थोड़ा सा रिस्क लेते हुए अगर रूडी सेकंड खेलेंगे तो रख लूँगा, अदरवाइज़ मैं यहाँ से नगोपी को पिक कर सकता हूँ, या फिर मैं रिचर्ड्स के साथ में, या फिर मैं यहाँ से कगिसो रापुलाना, ये तीनों में से किसी एक सिलेक्शन को मैं रखूँगा। स्टार्टिंग में क्या करेंगे आप लोग, नगोपी को ले लें और रिचर्डसन को ले लें, जो रिचर्ड्स है ना उसको ले लें। बॉलिंग डिपार्टमेंट तो लगभग सेम ही सबका होने वाला है, कोई चेंजेस ना होगा। नंदवारा को ले सकते हैं लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बेस में, बाकी उतने अच्छे चॉइस नहीं रहेंगे। जो लोग Grand League खेल रहे हैं वो चारों बॉलर्स लाइनर्स की तरफ से लेके चलेंगे, कोडी यूसुफ उसके अंदर इंक्लूड रहने वाले, यानी क्या रहेगा, टियान वेन व्यूरन जो है वो ड्रॉप होंगे, या फिर आप मन्यका को ड्रॉप करेंगे, कॉडी यूसुफ प्लस टियान वेन व्यूरन, ये टीम बनेगा एज अ Grand League का। Small League में भी आप इस टीम को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मन्यका डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं इसलिए थोड़ा एडवांटेज रहेगा। कैप्टनसी के लिए बेस्ट चॉइस के कंटेंडर में अगर फॉर्म को देख रहे हैं तो मंगाला, विहान, लूबे और रीजा हेंड्रिक्स एफ एस साइड है। लेकिन जो लोग मेरी तरह का रिस्क लेंगे वो क्या करेंगे, जे जे स्मट्स के साथ में एज ए कैप्टन जाएंगे, वाइस कैप्टन से हेंड्रिक्स या फिर आप मंगाला के साथ में जा सकते हैं। ये तीन ऑप्शन आपके पास में है, ल्यूबे, मंगाला और रीजा हेंड्रिक्स। मैं थोड़ा सा मंगाला के साथ में जाऊँगा, डेथ का गेंदबाज है प्लस बैटिंग आने पे बैटिंग कर लेता है, इसलिए ये मेरा टीम का सिलेक्शन रहेगा। फर्स्ट टीम मेरा ये ऐसा दिखेगा जो कि Small League का होगा। एज अ बैकअप टीम की बात करते हैं जिसमें स्मट्स कैप्टन है, वाइस कैप्टनसी फॉर्च्यून है। Grand League ही खेलूंगा मैं इसमें, Small League में थोड़ा सा कम इन्वेस्ट करूंगा। अगर इन्वेस्ट भी करता हूं तो फोर टू इलेवन मेंबर्स वाली जो लीग्स रहेगी उसके अंदर इन्वेस्ट कर दूंगा। स्पेशली इलेवन मेंबर्स की लीग में दोनों टीम्स के साथ में खेलूँगा ताकि कम से कम मेरे फर्स्ट रैंक तो कन्फर्म हो, मेरा प्राइस तो मुझे मिल जाए। इसीलिए मैं कंफर्मेशन करता हूँ, कभी भी लॉस में नहीं खेलता हूँ मैं मैं हमेशा बैकअप टीम रखता हूँ। चाहे मेरी फर्स्ट टीम अगर हेड टू हेड या दो तीन मेंबर में हार जाती है तो मेरी सेकेंडरी टीम मुझे मिनी ग्रैंड लीग्स में तो ईजिली मेरा लॉस कवर करवा ही देती है। इसीलिए हमेशा आपसे भी सजेस्ट करूँगा दो टीम्स के साथ में आप लोग भी प्ले करें। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कैसे प्ले करना है। फिर से एक बार कहूँगा, Small League का मैच थोड़ा सा कम मुझे लग रहा है, लेकिन सेफ साइड में जाना जाना चाहते हैं जनता सिलेक्शन करते हुए तो आपके रिस्की चांसेस होंगे, आप विन ना करें या फिर रैंक क्लैश हो जाए या फिर आप लोग लॉस में हो जाए, क्योंकि कुछ तो रिस्क लेना पड़ेगा। रिस्क के बगैर तो आप लोग विन कर ही नहीं सकते, जैसा कि मैं हर मैच में रिस्क लेता हूँ और विनिंग करता हूँ। तो उम्मीद है वीडियो को फॉलो करते हुए एक अच्छा अमाउंट विन कर पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you.